दोस्तों आप सभी लोगा फिर सेखनाई ब्लोग में स्वागत हैं गाइस कहा है कि एक समय था कि हम बहाना डोड़ते थे कि भाई कास कोई ऐसी प्रावलम हो जाए कि हम डूटी ना जाए अब भाई आज ऐसा समय है कि भाई चाये बारिस आये चाये तुफान आये चाये कुछ भी हो भाई डूटी कंपनी में जाना है तो जाना है जानते हो क्यों क्यों क्योंकि इंसान को जरूरत जब होती है तो कुछ भी करने को तयार हो जाता है तो भाई अभी present time में अब हम लोगों की साधी हो गी है निमन परकार के खर्चे हैं तो भाई क्या है ना कि जिनको बच्चे अगर पालना है ना तो रोड पे भी अगर मजदूरी करना अगर होगा ना तो रोड पे भी जाके मजदूरी रेगा तो भाई प्लीज आप लोगों स्रिक्वेश्ट है कि काम चाहे कैसा भी हो काम चाहे कैसा भी हो आप यार काम करो क्योंकि अगर आपके जे में पैसा नहीं होगा ना तो भाई ये लगा लिजे कि आपको कोई भी 100 रपे भी देने वाला नहीं है समझे ना क्योंकि भाई खुद का experience में आप सभी लोगों का साथ share करता हूं अपना Guys सारे के सारे भाई लोग क्या है कि अभी present time में सभी लोग duty नहीं गए थे अब देखिए बारिश थोड़ी हलकी हुई है तो लोग भागे भागे duty जा रहे हैं तो भाई हम भी चलते हैं फटाक से duty क्योंकि company में जाना यार दोस्तो ब्लोग बनाने का स्थमेश ज्यादा मुझे नहीं मिल पाता है क्योंकि भाई 17-18 घंटा काम हो जाता है डेली का रोटी बनाना है खाना भी है डूटी जाना है 12 घंटे काम करना है निम्न परकार की समस्या में तो भाई मैं नहीं कर पाता हूं आप लोगों को डेली ब्लोग मिलता रहेगा दोस्तों इतना घंटा काम करता हूं और बहुत सारे जो भाई लोग वाट्सअप करते हैं उनको मैं जब काम नहीं लगबा पाता हूं तो ये लगा लिजियो क्यों कहते हैं कि भाई आप तो यार help नहीं करते हो तो भाई बताईए मैं कैसे आपकी help कर सकता हूँ तो प्लीज आप लोगो उसी request है आप लोग मेरे को जब भी संपर करना है संडे को किजिए और बस इस ब्लोग में बस इतना कहूंगा कि देखो भाई आपना समय नश्ट मत करो पैसे कमाने पर ध्यान दो क्योंकि भाई बहुत सारी समस्याएं हरी जितान को होती है निम्न प्र